हेलो फ्रेंड, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का sachi ki rasoi में। आज मैं फिर से आ गई हूँ एक और नई रेसिपी लेकर। तो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करें। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। तो हाँ फ्रेंड्स, आज मैंने बनाया है चने दाल के पकौड़े। तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पर तोड़ के दिखा दिया है। बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी पकौड़े बनते हैं। इस तरह से बनाएंगे तो तो आप चटनी से खाएं, सॉस से खाएं, आप सुबह शाम कभी बना सकते हैं इस तरह से चने दाल के पकौड़े। तो यहाँ पर मैंने ले लिए हैं चने की दाल और मैंने लिए हैं उड़द की दाल। उड़द बहुत थोड़ा सा उड़द की दाल मैंने लिया है ये, और मैंने चने लिए हैं ज़्यादा और उड़द थोड़ा सा है। तो इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। दरदरा ही पीसना है हमें, बहुत ज़्यादा इसे बारीक नहीं करना है। तो इसको हम इसमें डालेंगे हम हरी मिर्च। हरी मिर्च डालकर इसको हम दरदरा ही इसको पीस लेंगे। तो इसी तरह हमें इसे पीसना है, बहुत ज़्यादा इसे बारीक नहीं करना है। अब लेंगे हम प्याज। हमने दो प्याज लिया है। इसको हम आप देख सकते हैं, इसका हमने ये लच्छेदार काट रखा था तो उसको हमें अलग कर लेना है। और हमने हरी धनिया ली है, हरी मिर्च। तो आपको ज़्यादा तीखा नहीं पसंद है तो कम ही डालें। अब हम डालेंगे इसमें प्याज। सच में इस तरह से बनाएंगे ना, बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनेंगे और क्रिस्पी बनेंगे। तो अब डाल देंगे हम इसमें हरी धनिया, हरी मिर्च और डालेंगे हम इसमें लगभग तीन से चार चम्मच बेसन। हम डालेंगे इसमें चावल का आटा। फ्रेंड्स, अगर चावल का आटा नहीं है तो आप सूजी भी डाल सकते हैं। लगभग आधा कटोरी मैंने इसमें चावल का आटा डाला है। इस पर बहु, इससे बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनेगा बनेंगे पकौड़े। तो इसमें डाल दिया है मैंने अजवाइन क्रश करके। अब डालेंगे हम इसमें मसाले। हमने डाला है लगभग आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर। हम डालेंगे सूखी धनिया पाउडर। आप अपने अकॉर्डिंग मसाले डाल सकते हैं, आपको जो जो पसंद है तो आप अपने अकॉर्डिंग मसाले डाल सकते हैं। हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब डालेंगे हम इसमें हींग, लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर तीखी नहीं है।
हम डालेंगे जीरा पाउडर। तो इसी तरह हम सारे मसालों को मिक्स कर लेते हैं। तो ये चम्मच से नहीं होता, हाथ से बहुत ही बढ़िया मिक्स हो जाता है। तो हाथ से ही बढ़िया इसको हम मिक्स कर लेंगे, इससे बराबर हो जाएगा सही से, बिल्कुल परफेक्ट। तो हमने इसको बढ़िया से इसी तरह मिक्स कर लिया है। तो सच में इसी तरह बनाएंगे फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बनते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी। तो हमने रख दिया है गैस पर फ्राई पैन और हमने डाला है इसमें रिफाइंड ऑयल। अब इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसे हमें बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पर नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं, मीडियम और लो करके ही करना है, बहुत ज़्यादा इसे गर्म नहीं करना है। इससे बहुत बढ़िया और क्रिस्पी बनेंगे पकौड़े। तो इसी तरह हमें इसी तरह हमें डाल देना है थोड़ा थोड़ा करके, हाथों में ले लेके इसे। तो इसी तरह हमने सारे पकौड़े इसी तरह हमने डाल दिए हैं। तो हल्के हल्के ब्राउन हो गए हैं एक साइड, हम इसे पलट देते हैं दूसरी साइड। तो हाँ फ्रेंड्स, शायद मैं भूल गई, बताई नहीं, दाल को हमने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रखा था। उसके बाद हमने इसका इसको पीसा है, तो भिगो कर ही लें। आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है, सच में बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बने हैं ये चने दाल के पकौड़े। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये बहुत ही बढ़िया परफेक्ट कलर आ गया है और बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बना है। तो अब हम सारे पकौड़े निकाल लेंगे। तो हमने सारे पकौड़े निकाल लिए हैं। आप देख सकते हैं पकौड़ों का टेक्सचर कितना बढ़िया आया है, सच में बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बने हैं, खाने में तो बहुत ही टेस्टी। तो फ्रेंड्स मेरी ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें, मेरी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.